तो हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग। तो पूरे दो महीने के बाद मेरा चेहरा दिखाई दिया होगा, शायद दो महीने से भी कुछ दस पंद्रह दिन ऊपर हो गए। तो मैंने सोचा था कि मैं दस पंद्रह दिन बाद वीडियो डाल दूंगा। जो लास्ट वीडियो मैंने डाली थी उस पर कुछ फोर्टी थाउजेंड व्यूज़ आ चुके हैं। आप लोगों को वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई और काफ़ी लोग मुझे मैसेज कर रहे थे कि भाई जो बिलबोर्ड टाइप वीडियोज़ होती है वो बनानी सिखाओ, तो आज मैं वही बनाने सिखाने वाला हूँ। लेकिन जिन जितने लोगों ने मुझे मैसेज करा था कि भाई कहाँ हो, YouTube पे वीडियोस क्यों नहीं डाल रहे, तो मैं आ गया हूँ वापस। और सब लोगों को हैप्पी न्यू ईयर 2024। और कमेंट में बता देना आप लोगों के इस साल क्या-क्या गोल हैं जो आप लोग पूरा करने वाले हो। मेरे तो काफ़ी सारे गोल हैं जो कि मैंने देखो इसमें लिख के रखे हैं और उनको मैं पूरा करूँगा इस साल और पूरा करके ही रहूँगा, मतलब क्योंकि पिछले साल भी जो गोल थे मैंने पूरे करे और इस साल जो गोल मैंने इसमें लिखे हैं वो पूरे करूँगा। तो हमेशा हर साल मैं कुछ ना कुछ गोल मेरे रखता हूँ और उन्हें पूरा करता हूँ। तो करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले हम देखो ब्लेंडर में आ गए। ए से सिलेक्ट होल्ड करके मैं सारी चीज़ों को डिलीट कर दूंगा, क्योंकि जो सारी चीज़ें बाय डिफ़ॉल्ट आती है इसका कभी भी कोई यूज़ मुझे नहीं आया और ना ही आ जाने वाला हमें। तो मैं एन दबाऊंगा और यहाँ पर जाके मैं शॉर्टकट्स को अनेबल कर देता हूँ ताकि आपको स्क्रीन पर सारे सारे शॉर्टकट्स दिखते रहें जो मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो एन से मैं एन से इस पैनल को बंद कर देता हूँ और यहाँ पर मैं जाऊँगा Geo tracker में और यहाँ पर create new geo tracker create कर देंगे। और इसके बाद मैं शिफ्ट प्लस ए से यहाँ पर देखो एक Camera क्रिएट कर दूंगा और यहाँ पर जाऊंगा और यहाँ पर रोटेशन को 90 कर दूंगा और यहाँ पर वाई को 0 और यहाँ पर Z को भी 0 कर दूंगा। और इसके बाद आउटपुट प्रॉपर्टीज़ में आपको जाके देख लेना है कि आपका जो रेजोल्यूशन है nineteen twenty by ten eighty P by default है, है कि नहीं। अगर ना हो तो आप सेट कर लेना। इसे हमें इस पर क्यों सेट करना है, क्योंकि जो हमारा वीडियो का रेजोल्यूशन है वो नाइनटीन ट्वेंटी और टेन एटी पी ही है, तो इसलिए मुझे पहले से ही पता है, इसलिए उसे वीडियो के हिसाब से सेट कर लेना ताकि आपका जो Camera का रेजोल्यूशन है वो सेट हो जाए। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर जो ड्रॉपर टूल है इसको Camera पे सिलेक्ट कर लो और इसके बाद शिफ्ट प्लस ए से यहाँ पर एक ज्योमेट्री क्रिएट कर लो और यहाँ से मूव टूल को सिलेक्ट करके मैं इसे आगे ले आता हूँ और यहाँ पर ज्योमेट्री पर इसे ज्योमेट्री पर ड्रॉप कर दो। और इसके बाद रहती है हमारी वीडियो। तो यहाँ पर वीडियो जो आपने जिस फोल्डर में उसे डाउनलोड करके रखा है उस फोल्डर से उसे यहाँ पर लिंक कर दो। तो यहाँ पर मेन वीडियो हमारी आ गई है। तो यहाँ पर देखो अगर मैं नमपैड में ज़ीरो दबाऊंगा तो Camera के एंगल पे आपको वीडियो दिखाई देगी और हमें इसे रेंडर के टाइम मतलब कि ट्रैकिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। और इसी तरीके से जो Geo tracker है वो काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। और इसके बाद अगर आप चाहते हो ऐसी वीडियोस क्रिएट करना वो भी ब्लेंडर का यूज़ करके, तो मैंने मेरा पहला कोर्स लॉन्च कर दिया जो कि मैंने अपलोड करा है यूडेमी पे। तो कोर्स का लिंक आपको कूपन कोड के साथ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कूपन कोड का यूज़ करके कोर्स को चेकआउट करना मत भूलना।
देखो हमें कोई ज़्यादा फ्रेम्स की ज़रूरत पड़ने नहीं वाली। तो देखो यहाँ 200 फ्रेम तक हमारी वीडियो जो काफ़ी अच्छी तरीके से बन जाएगी। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट फ्रेम 1 और एंड फ्रेम को 200 कर रहा हूँ। और इसके बाद, अ, री एनालाइज का क्यों ऑप्शन बोल रहा है, क्योंकि मैंने जब प्रैक्टिस कर रहा था आपको सिखाने से पहले, जब मैंने इसे एनालाइज कर लिया था तो इसे री एनालाइज कर लेना। अगर यहाँ पर 2 फ्रेम यानी 373 तक जा रहा हो तो इसे 200 कर लेना, क्योंकि ज़्यादा री एनालाइज करने की ज़रूरत है नहीं। तो यहाँ पर 200 फ्रेम कर लो, क्योंकि हमारा यहाँ पर एंड फ्रेम 200 ही है। इस तरीके से एनालाइज होता है। ये देखो 200 फ्रेम तक पहले आगे की तरफ एनालाइज होगा, फिर पीछे की तरफ एनालाइज होगा। तो एनालाइज भी हो गया यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर एंकर पॉइंट दिख रहा है हमारी प्लेन का खाली। तो उसके लिए क्या करना है, आप, अ, पहले हम मूव टूल पर जाएंगे तो एक्स डायरेक्शन में है, आर एक्स देन 90 दबाऊंगा तो ये 90 की डिग्री डायरेक्शन में स्ट्रेट यहाँ पे हो जाएगी। और यहाँ पर जो हमारी प्लेन है यहाँ पे मैं इसे ले जाऊँगा और देखो हमें यहाँ पर इसे सेट करना है, यहाँ से लेके देखो यहाँ पर स्क्वायर शेप में इसे सेट करना है हमें पहले। तो मैं सबसे पहले देखो फर्स्ट फ्रेम पे आ जाऊँ, क्योंकि बाद में दिक्कत हो सकती है। अगर किसी बीच फ्रेम पे जाके आपने इसे सेट कर दिया तो बाद में दोबारा से वन फ्रेम पे आके सेट करना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पे आ जाते हैं हम और इसके बाद देखो आर देन जी, तो इसे जी डायरेक्शन में थोड़ा रोटेट कर लो, क्योंकि आपकी जो बिल्डिंग है वो बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है। आपको यहाँ पर दिख रहा है कि बिल्डिंग है जो वो भी थोड़ी सी सेट रोटेट है लेफ्ट साइड, तो इसलिए मैंने इसको भी रोटेट कर लिया है बिल्कुल रफली तरीके से, क्योंकि बाद में अ-, अच्छे से ट्रैक हो ही जाएगा तो इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली। तो इसके बाद मैं, अ, टैब दबा के एडिट मोड में चला जाऊंगा और यहाँ पर देखो तीन ऑप्शन दिखेंगे एडिट मोड के साइड में, वर्टिसेस, एज और फेस। तो वर्टिसेस वाला जो फर्स्ट ऑप्शन है उसे सिलेक्ट करके रखना आपको, और इसकी ये राइट वाली वर्टिसेस को सिलेक्ट करो और जी देन एक्स, तो ये इसे एक्स डायरेक्शन में ले जाओ और नीचे वाली को भी जी देन एक्स। तो इस तरीके से आपको सारी जो वर्टिसेस हैं उनको जी या जी जो भी डायरेक्शन हो उस डायरेक्शन में ले जाके अच्छे से सेट कर लेना है। तो मैं जी देन जी, तो इसे जी डायरेक्शन में ले जाऊंगा अभी, तो यहाँ पर ये सेट हो गई है। और इसके बाद इस वर्टिसेस को सिलेक्ट करूँगा जी देन एक्स, तो ये एक्स डायरेक्शन में इस साइड आ गई, और जी देन जी, तो जी डायरेक्शन में थोड़ा नीचे कर लूँगा इसे। और इसके बाद जी देन एक्स, तो एक्स डायरेक्शन में होगी। इसके बाद जी देन जी, तो ये जी डायरेक्शन में होगी है, तो इसे पूरा नीचे तक ले जाऊंगा। और इसके बाद जी देन जी, तो यहाँ पर सही है बिल्कुल इस एज तक आ रही है ये पूरी हमारी जो वर्टिसेस हैं, जी देन जी, तो यहाँ तक। और टैब दबा के मैं, अ, सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर देख लेते हैं, तो मुझे यहाँ पर थोड़ा गैप लग रहा है, तो जी देन जी इसे थोड़ा ऊपर ले जाऊँगा और इसको भी थोड़ा ऊपर ले जाऊँगा ताकि दोनों तरफ से थोड़ा स्ट्रेट हो जाए।
और इतना बिल्कुल परफेक्टली हमारा जो, अ, प्लेन है वो सेट हो गया है। तो टैब दबा के एडिट मोड से बाहर आ जाऊंगा। और इसके बाद आपको क्या करना है, ज्योमेट्री की जगह आपको जाना है Camera में। ज्योमेट्री में जाके स्टार्ट पिन मोड मत कर देना, वरना दिक्कत क्रिएट हो जाएगी। यहाँ पर ज-, Camera में आ जाओ और यहाँ पर स्टार्ट पिन मोड, ये करते ही आपका जो प्लेन है वो ग्रीन लाइन में बदल जाए, बदल जाएगा। ग्रीन लाइन की जो वायर फ्रेम है वो, वो दिखेंगी खाली, अ, क्योंकि हम पिन मोड में आ गए। और यहाँ पर कोई भी पिन क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे मैंने पिछली वीडियो में सिखाया था, क्योंकि हमने यहाँ पर इसे पहले ही एक्यूरेटली बिल्कुल सेट कर लिया है। तो पिन मोड में जाके कोई पिन वगैरह क्रिएट करके इसे सेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ से हम डायरेक्टली क्या करेंगे, ये जो एरो दिख रहा है ट्रैक टू एंड, इसको पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखो हमारा जो प्लेन है वो बिल्कुल एक्यूरेटली तरीके से, बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पर ट्रैक हो गया है। तो बाद में कुछ दिक्कत क्रिएट ना हो, दोबारा से मैं इस फाइल को सेव कर लेता हूँ। तो फाइल का नाम मैं रख लेता हूँ, बिलबोर्ड CGI। तो यहाँ पर सेव एज, हाँ तो सेव हो गई हमारी फाइल। और यहाँ से मैं एग्जिट पिन मोड कर दूंगा। तो इसके बाद आप यहाँ से ना देखो प्ले करके देख सकते हो कि कितने अच्छे तरीके से ये ट्रैक हो गया है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर हमारा CGI क्रिएट करना। तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पर जो यहाँ पर एक बॉक्स सा बनाना है, हमें बिलबोर्ड बनाना है, मतलब कि यहाँ पर थोड़ा सा गैप हो, सॉरी, तो यहाँ पर देखो कि इसका शेप इस तरीके से हो, ये थोड़ा पीछे की साइड हो, ताकि हम इसमें Shoes वगैरह यहाँ पर रख सकें। तो उसके लिए क्या करना है आपको, तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी। मैं आपको बहुत अच्छे से मॉडलिंग सिखा देता हूँ यहाँ पर, बहुत आसान है मॉडलिंग जो हम करने वाले हैं यहाँ पर। तो ये सिलेक्ट है पहले से, टैब दबा के आपको एडिट मोड में चले जाना है और इस बार आपको यहाँ पर, अ, एजेस सिलेक्ट कर लेना है। तो एज मोड में आ गया हूँ मैं और यहाँ पर इस एज को सिलेक्ट करो। तो इसे ऊपर की तरफ एक्सट्रूड करने के लिए क्या करना है, आपको ई दबाना है, ई देन जी, तो ये जी डायरेक्शन ऊपर एक्सट्रूड हो जाएगी। और यहाँ पर ये इस वाले एज को सिलेक्ट करो, ई देन एक्स, तो ये एक्स डायरेक्शन में हो जाएगा। और यहाँ पर ये नीचे वाला वर्टिसेस सिलेक्ट कर लिया, ई देन जी, तो इसे जी डायरेक्शन में कर लो। और इसके बाद यहाँ पर ई देन जी, तो इसे जी, सॉरी एक्स, तो एक्स डायरेक्शन में एक्सट्रूड कर लो यहाँ पर। और यहाँ पर इसको ई देन एक्स, तो इसे एक्स डायरेक्शन में कर लो। और ये मैं क्यों कर रहा हूँ आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा किस लिए, किस वजह से मैं इसे कर रहा हूँ। तो ई देन एक्स, तो ये एक्स डायरेक्शन इस साइड हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर आपको फेस सिलेक्शन कर लेना है, मतलब कि फेस मोड सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करो और इसके बाद ई देन, देन एक्स, तो ये पीछे, सॉरी आपको क्या करना है, ई देन वाई, तो वाई डायरेक्शन में से पीछे ले जाओ। तो पीछे ले जाओगे, यहाँ पर आपको दिख रहा है कि एक बॉक्स क्रिएट हो गया है। तो यहाँ पर हम हमारे Shoes वगैरह को रखेंगे। तो मैं थोड़ा सा और पीछे ले जाता हूँ और जी देन वाई, तो इसे वाई डायरेक्शन में थोड़ा और पीछे ले जाता हूँ। तो यहाँ पर देखो ये काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पर सेट हो गया है।
तो इसके बाद मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको कि यहाँ पर हमारे Shoes वगैरह रखे जाएंगे और ये बाकी चीज़ें क्या हैं, ये कैसे हटेंगी, उसके लिए बहुत आसान तरीका है। तो यहाँ पर रेंडर में चला जाता हूँ मैं, यहाँ पर इसे साइकिल्स पे कर लेता हूँ और यहाँ पर डिवाइस को GPU कंप्यूट और यहाँ पर मैक्स यहाँ पर से 100 कर, कर लेता हूँ और यहाँ पर भी मैं आउटपुट में जो हमारा रेंडर आएगा उसमें भी 100 कर लेता हूँ और कंट्रोल ऐसे मैं सेव कर लेता हूँ। और इसके बाद यहाँ से हम इसे रेंडर कर लेते हैं। तो रेंडर करने के बाद हमारा सीन कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। और यहाँ पर रेंडर में हुई आप रेंडर सेटिंग्स से जो यहाँ पर फिल्म में आ जाओ नीचे और यहाँ पर ट्रांसपेरेंट कर दो। तो ट्रांसपेरेंट करते जो हमारी वीडियो थी वो नज़र आ जाएगी यहाँ पर स्क्रीन पर आपको। तो उसके बाद क्या करना है, देखो यहाँ पर टैब दबा के एडिट मोड में आ गए इसके। तो इसके बाद हमें यहाँ पर टेक्सचर्स वगैरह क्रिएट करने हैं। तो ये फेस हमारा सिलेक्ट है, तो शिफ्ट होल्ड करके मैं इस फेस को सिलेक्ट करूँगा और इस फेस को सिलेक्ट करूँगा और इस फेस को सिलेक्ट करूँगा और इस फेस को सिलेक्ट करूँगा। और जो बाकी के फेसेस हैं उन्हें हमें डिसअपियर करना है, मतलब कि वो उन्हें गायब करना है। और गायब इस तरीके से करना है ताकि जो हमारा ये बॉक्स है खाली वो वो दिखे, बाकी चीज़ें कवर हो जाएं। और वो सब कैसे होता है मैं आपको बताऊंगा अभी। तो यहाँ पर ये क्रिएट हो गया। तो इसके बाद यहाँ पर टेक्सचर्स में आ जाऊँ और यहाँ पर प्लस के आइकन पर जाके और यहाँ पर न्यू कर दो और यहाँ पर जो मटेरियल आ गया इसको कर दो असाइन। तो ये असाइन हो गया इस पर। और इसके बाद शिफ्ट होल्ड करके बाकी के जो फेसेस हैं उनको सिलेक्ट कर लो और जो बाकी फेसेस सिलेक्ट करे थे उनको सिलेक्ट नहीं करना है आपको। और इसके बाद प्लस पे जाके यहाँ पर एक और टेक्सचर क्रिएट कर दो और इसको इस बार इस पे असाइन कर दो। तो ये हो गया इस पे असाइन। तो करके देख लेते हैं हम, ये जो मटेरियल 1 था ये कहाँ पे तो दिख गया, और जो मटेरियल 2 है ये कहाँ पे तो दिख, दिख रहा है आपको। तो मटीरियल, मटेरियल जो 2 है उसको आपको किस में कन्वर्ट करना है, यहाँ पर जाना है, आपको कन्वर्ट कर देना है इसे, सॉरी यहाँ पे होल्ड आउट में कन्वर्ट कर देना है। तो यहाँ पर मैं ज़ीरो दबा के कैमरा के व्यू पे आके दिखा देता हूँ। तो होल्ड आउट करने से देखो क्या हुआ है, जो चारों तरफ की चीज़ें थी वो गायब हो गई हैं और यहाँ पर एक बॉक्स क्रिएट हो गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक बॉक्स क्रिएट हो गया है। और अभी ये ब्लैक क्यों दिखाई दे रहा है उसके लिए भी हम एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे, उसके बाद ये ब्लैक भी नहीं दिखाई देगा। और सबसे पहले हम यहाँ पर आ जाते हैं वर्ल्ड प्रॉपर्टीज़ में और यहाँ पर एनवायरनमेंट टेक्सचर। तो एनवायरनमेंट में आपको प्रोवाइड करूँगा डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड कर लेना जो HDRi हम यूज़ करने वाले हैं यहाँ पर। तो एसेट्स में जाऊँगा, यहाँ पर इस HDRI को लगा लूँगा। और HDRI की जो लाइट की डायरेक्शन है वो हम कैसे देखेंगे, तो यहाँ पर प्लस के आइकन पर जाके ये वाला टैब, ये वाला टैब आपको ओपन कर लेना है। तो इसके बाद शेडर एडिटर में आ जाओ आप और यहाँ पर जाओ वर्ल्ड प्रॉपर्टीज़ में, और वर्ल्ड प्रॉपर्टीज़ में जाके इस पर क्लिक करके कंट्रोल टी से इस नोड को ओपन कर लो। अगर ये नोड कंट्रोल टी से आपकी ओपन नहीं हो रही है तो एडिट मोड में जाओ और यहाँ पर जाके नोड रैंगलर को अनेबल कर लेना, तो आपकी कंट्रोल टी से नोड ओपन हो जाएगी। और यहाँ पर मैं रेंडर में जाऊँगा और यहाँ पर फिल्म ट्रांसपेरेंट को मैं डिसेबल कर दूँगा। तो तो यहाँ पर दिख रहा है कि आपका जो सन है वो एच डी आर आई इस साइड से आ रहा है। और मैं अगर वीडियो दिखाऊं यहाँ पर ट्रांसपेरेंट करके, तो वीडियो की जो लाइट है देखो इस साइड से आ रही है और इस साइड से देखो अंधेरा सा है, मतलब कि इस साइड से लाइट आ रही है। और जो हमारा एच डी आर आई है उसमें दूसरी तरफ से आ रही है और आनी इस तरफ से चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पर जी डायरेक्शन में इसे ले जाऊँगा, तो यहाँ पर देखो हमारा सन उस साइड जा रहा है ताकि उस साइड से लाइट आ पाए। तो उस साइड हो गया हमारा सन। और जीरो दबा के कैमरा के व्यू पे आ जाता हूँ और यहाँ पर इसे ट्रांसपेरेंट कर देता हूँ। तो हमारी एच डी आर आई की डायरेक्शन है वो भी अच्छे से सेट होगी। और कंट्रोल ऐसे मैं सेव कर लूँगा। और यहाँ पर देखो थोड़ी येलोइश टोन आ रही है और जो हमारा सीन है वो थोड़ा वाइट है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एच डी आर आई है यहाँ पर लगा हुआ है। इसके बाद मैं शिफ्ट प्लस ए से यहाँ पर यहाँ पर ह्यू सैचुरेशन वैल्यू को यहाँ पर ले आऊँगा, तो यहाँ पर ये लग गई है। इसके बाद मैं सैचुरेशन को देखो थोड़ा डाउन करूँगा, तो यहाँ पर आपको वाइट दिखने लग गया है। अब हमारे सीन के साथ जो हमारी लाइट है और कलर टोन है वो मैच करी बिल्कुल अच्छे से। तो इसे पॉइंट सिक्स भी करके देख सकते हो अगर ज़्यादा वाइट चाहिए, मतलब अपने तरीके से इनकी सेटिंग्स वगैरह के साथ खेल के अपने सीन को रियलिस्टिक बना सकते हो। तो ये चीज़ें भी हमारी होगी। तो इसके बाद यहाँ पर हमारी जो स्क्रीन होगी वो कैसे जाएगी वो सब बाद में देखेंगे। पहले पहले देखो स्केचफैब से मैं स्केचफैब साइट पे चला जाता हूँ। पहले स्केचफैब पे आ गया हूँ मैं, तो यहाँ पर देखो नाइकी सर्च कर लेता हूँ, सॉरी, तो डाउनलोडेबल अनेबल करूँगा ताकि हम जो फ्री वाला मॉडल है वो डाउनलोड कर सकें। हाँ, तो ये वाला जो Shoes का मॉडल है नाइक जॉर्डन एयर वन, तो इस पर जाना है आपको, यहाँ से डाउनलोड कर लेना है और यहाँ पर जी एल टी एफ फॉर्मेट में इसे डाउनलोड कर लेना। जो भी जी I T F है या जी एल टी एफ है मुझे आज तक पता नहीं चला, तो शायद से जी एल टी एफ ही है। तो डाउनलोड कर लेना इसे यहाँ से। और डाउनलोड करने के बाद मैं एसेट्स में दिखा देता हूँ जहाँ पर मैंने इसे रखा है। तो यहाँ पर Shoes है, तो इसके अंदर जो जिप फाइल के अंदर जो चीज़ें आएंगी उसको इस तरीके से आप एक फोल्डर में रख लेना। तो, तो चलो इसके बाद हम इसे इंपोर्ट करते हैं कि इंपोर्ट किस तरीके से करना है। तो मैं ज़ीरो दबा के कैमरा के व्यू पे आ गया हूँ और यहाँ पर इंपोर्ट में जाऊँगा और यहाँ पर जाऊँगा जी एल टी एफ में और यहाँ पर एसेट्स और यहाँ पर Shoes. तो यहाँ पर Shoes का मॉडल आ गया है। तो यहाँ पर देखो Shoes सिलेक्टेड है, तो मैं एस से स्केल डाउन करूँगा थोड़ा, हाँ थोड़ा ये पीछे की साइड है कैमरा से, तो यहाँ पर ले आओ इसे। तो आर जी देन नाइन्टी, तो नाइन्टी डिग्री पे रोटेट हो गए हमारे Shoes. तो इन Shoes को देखो आपको यहाँ पर रख लेना है अच्छे से, आर देन जी, तो यहाँ पर सेट हो गए हमारे Shoes, आर देन जी। तो मैं पहले ना यहाँ पर सॉलिड व्यू पोर्ट में चला जाता हूँ ताकि हम इसे सेट कर पाएँ, और यहाँ से जाके मैं इसे रैंडम कर देता हूँ।
तो यहाँ पर अभी आपको ये टेढ़ा मेढ़ा क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो हमारा जो बॉक्स बनाया था हमने यहाँ पर, जो बिलबोर्ड है वो भी थोड़ा टेढ़ा बनाया था, इसलिए ये टेढ़ा हो रहा है। तो इसे मैं वाई डायरेक्शन में कर लूँगा यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं नीचे से देख रहा हूँ कि किस साइड से ज़्यादा निकल रहा है, तो अभी भी ना ये इस साइड टेढ़ा है थोड़ा। हाँ, तो अब देखो बिल्कुल अच्छे से ये हो गया लगभग। तो मैं इसे थोड़ा स्केल अप कर लेता हूँ और पीछे से देखता हूँ कि हमारे जो Shoes वगैरह पीछे की साइड से ना निकले, बिल्कुल अच्छे से जो फिट हो जाएं इसके अंदर। तो यहाँ पर आ गया। तो मैं ज़ीरो दबा के Camera के ऊपर चला जाता हूँ और यहाँ पर देखो मैं रेंडर में चला जाता हूँ। तो रेंडर करने के बाद अपने जो Shoes हैं वो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल रियलिस्टिक। और यहाँ पर मैं इसे सिलेक्ट कर लूँगा और टेक्सचर्स में जाऊँगा और यहाँ पर वन वाला टेक्सचर है तो मैं इसे मेन नाम रख दूँगा और यहाँ पर इसका नेम मैं, मैं रख दूँगा होल्ड आउट, क्योंकि हमने इसे होल्ड आउट ही करा है। तो फर्स्ट वाला जो मेन है इसका कलर हम चेंज कर लेते हैं थोड़ा, तो मैं थोड़ा इसे रेड कर लूँगा, सॉरी सॉरी ग्रीन नहीं, मैं इसे थोड़ा रेड कर लूँगा। और यहाँ पर यहाँ पर जो मेटेलिक है इसकी वैल्यू को इंक्रीज़ कर दूँगा पूरा। जो हमारे Shoes हैं उसके मैं थोड़ा सा साइज़ है वो थोड़ा सा हल्का सा छोटा करूँगा। तो यहाँ पर देखो हमारा सीन कितना ज़्यादा रियलिस्टिक लग रहा है। तो इसके बाद हमें यहाँ पर एक स्क्रीन क्रिएट करनी है। तो स्क्रीन क्रिएट करने के लिए हम क्या करना है तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो पहले इसको इस साइड से बंद कर देते हैं, जॉइन एरियाज करके मैं इसे बंद कर देता हूँ यहाँ से। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो ये आ, एक, एक दिक्कत है यहाँ पर कि आप स्क्रीन क्रिएट कर तो लोगे लेकिन उसे बिल्कुल एक्यूरेटली यहाँ पर सेट नहीं कर पाओगे, क्योंकि हमने इसे थोड़ा बहुत रोटेट करा था और दूसरी चीज़ को आप रोटेट करके मैनुअली यहाँ पर नहीं ला सकते। तो हम क्या करने वाले हैं, जो लास्ट में ये स्क्रीन है ना बॉक्स की, इसको मैं डुप्लीकेट करूँगा। तो एडिट मोड में आ गया हूँ और फेस सिलेक्शन हमारा है ही, फेस मोड में हम हैं ही, तो यहाँ से मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और शिफ्ट प्लस डी से डुप्लीकेट कर लूँगा। और यहाँ से देखो मैं इसे वाइड डायरेक्शन में आगे की तरफ ले आऊँगा। तो यहाँ पर आ गया बिल्कुल। और इसके बाद, इसके बाद जो ये प्लेन हमने डुप्लीकेट करा है ना, ये इसके साथ ही ज्वाइन है, तो इसको अलग कैसे करें इसके साथ कि बाद में हम इसे एनिमेट कर सके, तो उसके लिए आपको एफ थ्री दबाना है और यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर देखो मैश सेपरेट बाय सिलेक्शन, यहाँ पर सिलेक्शन है, इसको क्लिक कर दो। तो यहाँ पर देखो एक अलग प्लेन बन गया है। यहाँ पर मैं इसे कर लेता हूँ स्क्रीन और यहाँ से टैब दबा के एडिट मोड से बाहर आ जाता हूँ। और इसके बाद क्या करूँगा मैं, यहाँ पर यहाँ पर जाऊँगा और ये होल्ड आउट वगैरह डिलीट कर देता हूँ, इनकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर मैं न्यू पे क्लिक करूँगा क्योंकि हम इसे न्यू न्यू टेक्सचर लगाने वाले हैं इसके ऊपर। और यहाँ पर मैं जाऊँगा और इसके बाद मैं यहाँ पर इस ग्लास बी एस डी को सिलेक्ट कर लूँगा। तो ग्लास सिलेक्ट करते ही यहाँ पर देख सकते हो कि एक ग्लास क्रिएट हो गया है। इसके बाद मैं यहाँ से प्लस के आइकन से यहाँ पर एडिट मोड शेडर एडिटर में जाऊँगा, सॉरी, और यहाँ पर जो इसकी रफनेस है इसको इंक्रीज डिक्रीज करके आप इसकी वैल्यू के साथ खेल सकते हो थोड़ा। और यहाँ पर मैं कंट्रोल से सेव कर देता हूँ। और इसके बाद मैं देखो गूगल पर जाऊँगा तो यहाँ पर करूँगा नाइकी लोगो पीएनजी। तो मैं यहाँ पर इमेजेस में चले जाऊँ तो यहाँ पर देखो ये सारे ब्लैक लोगोज हैं बिना बैकग्राउंड के, लेकिन मुझे वाइट चाहिए तो ये वाइट है। तो इसे आपको डाउनलोड कर लेना है, सेव सेव एज करके कहीं पर भी सेव कर लेना है इसे। तो देखो मैंने यहाँ पर इसे अपने फोल्डर में सेव करके रखा है, थ्री टू नाइक लोगो जो भी इसका नेम है, इसके नेम को हम रीनेम कर लेते हैं नाइक लोगो पीएनजी। तो यहाँ पर नाइकी का लोगो आ गया है। तो इसके बाद यहाँ पर देखो कंट्रोल एस से दोबारा सेव कर लेता हूँ, मेरी आदत है काफ़ी ज़्यादा ये। तो जॉइन एरियाज करके यहाँ से जॉइन एरियाज कर दूंगा। और इसके बाद यहाँ पर देखो शिफ्ट प्लस ए से इमेज में जाके इमेज एज प्लेन इंपोर्ट करना है आपको उस पीएनजी को जो लोगो वाली है, लेकिन आपके ये ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो क्या करना है आपको, प्रेफरेंसेस में जाओ और यहाँ पर सॉरी क्या टाइप कर रहा हूँ मैं अभी, तो यहाँ पर इमेज एज प्लेन इसको इंपोर्ट अनेबल कर लेना। इसके बाद आपके वो ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर जाऊँगा मैं और यहाँ पर इमेज एज प्लेन और यहाँ पर एसेट्स में जाऊँगा और यहाँ पर जो हमारा लोगो है वो यहाँ पर आ गया। तो यहाँ पर ले आता हूँ मैं इसे। तो वो मैं सॉलिड व्यू में चला जाता हूँ पहले। तो मैं इसकी थोड़ी सी स्केल डाउन करूँगा इसको और मैं इसे थोड़ा रफली आर देन जी तो जी डायरेक्शन में कर लूँगा। तो यहाँ पर इसे देखो आर देन जी, तो रफली तरीके से ना मैं इसे ज़्यादा एक्यूरेट की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं इसे बाद में ठीक करने वाला हूँ। एक तरीका बताऊँगा आपको, तो उस तरीके से हम इसे ठीक कर लेंगे। तो मैं इसे देखो थोड़ा छोटा कर लेता हूँ और शिफ्ट होल्ड करके इसके बाद हमारी स्क्रीन को सिलेक्ट कर लूँगा और कंट्रोल पी से मैं ऑब्जेक्ट कीप ट्रांसफॉर्म कर लूँगा, ताकि बाद में देखो अगर हम हमारी स्क्रीन को कहीं पर भी लेके जाएं तो वो स्क्रीन के साथ ही जाए। और ये बाहर की साइड रह गया है और वो स्क्रीन है जो अंदर की साइड है, तो उसका सोल्यूशन क्या है अभी मैं आपको बताता हूँ। तो हम क्या करेंगे, क्योंकि देखो जो ये लोगो है वो थोड़ा ऊपर की साइड है, मतलब स्क्रीन से जॉइंट नहीं है। अगर मैं इसे अंदर कर दूँगा कुछ इस तरीके से, तो हमारा जो लोगो है वो इस तरीके से दिख रहा है।
तो और मैं चाहता हूँ इसे कि ये बाहर की साइड दिखे, बिल्कुल अच्छे से हाईलाइट हो, और जब नीचे जाए हमारी स्क्रीन ये विजिबल ना हो। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो मैं देखो यहाँ से सॉलिड व्यू में चला जाता हूँ और यहाँ पे टैब दबा के एडिट मोड में आ जाऊँगा और इसको सिलेक्ट करूँगा और ई then Y, Y direction में इसे यहाँ पे ले आऊँगा। बस इतना ले आओ, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर देखो, अगर मैं यहाँ से कर दूँ इसे, और इसके बाद अगर मैं हमारी स्क्रीन को नीचे लेके जाऊँ तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये अब, अब बिल्कुल स्क्रीन के साथ ही नीचे जा रहा है और जैसा हमें चाहिए था। तो इसके बाद देखो मैं 40 फ्रेम पे आ जाऊँगा, इसे एनिमेट कर लेते हैं हमारी स्क्रीन को। 40 फ्रेम पे आ जाऊँगा और स्क्रीन को सिलेक्ट करूँगा, आई दबा के लोकेशन पे की फ्रेम लगा दूँगा और इसके बाद मैं आऊँगा 90 पे और 90 पे आके मैं इसे नीचे ले जाऊँगा। और ये नीचे क्यों दिख रहा है मैं इसका भी सॉल्यूशन बता दूंगा, क्योंकि जो होल्ड आउट है वो यहीं तक ही क्रिएट है, नीचे तक नहीं है, इसलिए दिख रहा है वहाँ पे। तो यहाँ पर आई दबा के लोकेशन एक और की फ्रेम लगा दूंगा, तो यहाँ पर आ गया। यहाँ पर हमारी स्क्रीन ओपन होके कुछ इस तरीके से जाएगी और होल्ड आउट को हमें थोड़ा इंक्रीज़ करना पड़ेगा ताकि ये एरिया भी कवर हो जाए। तो कंट्रोल एस से मैं सेव कर लेता हूँ और यहाँ पर होल्ड आउट को सिलेक्ट करके यहाँ पर टैब दबा के एडिट मोड में आ जाऊँगा। यहाँ नीचे वाला फेस को सिलेक्ट करके जी देन जी, तो हाँ अब सही हो गया है। तो कंट्रोल एस से सेव कर लो और अब बिल्कुल एक्यूरेट तरीके से यहाँ पर देखो टैब दबा के एडिट मोड से बाहर आ गया हूँ और यहाँ पर हमारी स्क्रीन नीचे चली गई है। अब कोई भी विजिबल नहीं है हमारी स्क्रीन, बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पर देखो हो चुकी है। यहाँ से ये हमारी स्क्रीन है और यहाँ से देखो हमारी वीडियो भी चल रही है और यहाँ पर ये भी आ गया है। तो इसके बाद हम, अब हमारा रहता है रेंडर। तो रेंडर करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। आउटपुट में जाऊंगा और यहाँ पर आउटपुट में जाके, अ, जहाँ पर आपको इसे रेंडर करके निकालना है, तो मैं यहाँ पर हमारे फोल्डर में जाके मैं रेंडर कर लेता हूँ। यहाँ पर रेंडर नेम से एक फ़ोल्डर बना लिया और एक्सेप्ट, और यहाँ पर देखो कंप्रेशन की वैल्यू को ज़ीरो कर लो और यहाँ पर आर जी बी ए अल्फ़ा होना चाहिए ताकि जो आपका रेंडर है वो ट्रांसपेरेंट वे में निकल के आएगा और हम उसे आफ्टर इफेक्ट में जाके हमारी वीडियो के ऊपर लगा सकेंगे। और इसे आप ब्लेंडर से भी लगा सकते हो। तो यहाँ पर देखो सारी चीज़ें होगी। यहाँ पर अगर आर जी बी करना चाहो तो कर सकते हो और अल्फ़ा भी करना चाहो तो कर सकते हो। ये अल्फ़ा जब भी करना, अगर आप इस रेंडर को उठा के आफ्टर इफेक्ट में ले जाके अपनी वीडियो के ऊपर लगा के एक वीडियो में कन्वर्ट करने वाले हो तभी आर जी बी अल्फ़ा का यूज़ है, वरना कोई भी यूज़ नहीं है। तो यहाँ पर आर जी बी भी कर सकते हो। तो मैं आर जी बी करके ब्लेंडर से ही आपको रेंडर करके निकाल के दिखाता हूँ कि किस तरीके से रेंडर करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर रेंडर इमेज कर लेता हूँ। कोई भी एक इमेज को आपको रेंडर कर लेना है। तो यहाँ पर देखो एक इमेज हमारी रेंडर होगी है यहाँ पर, और इसके बाद मैं जाऊँगा यहाँ पर देखो कंपो कंपोजिटिंग में और यहाँ पर यूज़ नोड को अनेबल कर दूंगा। और यहाँ पर देखो हमारी एक रेंडर की नोड आ रही है और इसके बाद कंपोजिटिंग को यहीं पर ही रखूँगा और यहाँ पर शिफ्ट प्लस ए से एक व्यूअर की नोड को लेके आऊँगा। तो एक व्यूअर की नोड आ गई। इसके बाद देखो मैं लाऊंगा यहाँ पर मूवी क्लिप। तो मूवी क्लिप आपको यहाँ पर ओपन करके मूवी क्लिप वही वाली मूवी क्लिप सिलेक्ट कर लेनी है जिस Video को आपने, जिस Video पे आप CGI वगैरह लगा रहे हो, तो वही वाली मेन Video नाम था उसका, तो मेन Video यहाँ पर आ गई है। इसके बाद यहाँ पर देखो एक अल्फ़ा ओवर की नोड लेके आनी है। इसके बाद इमेज को इस ऊपर वाली इमेज से कनेक्ट कर दो और ये वाली इमेज को इससे कनेक्ट कर दो और इसको इससे कर दो और इस इमेज को इससे कर दो। तो इसके बाद यहाँ पर मैं वी से देखो जूम आउट करके दिखा देता हूँ और इन सारी नोड्स को मैं साइड में रख देता हूँ एक बार। सॉरी मैं जूम आउट भी कर सकता हूँ, तो इन नोड्स को सॉरी हाँ इन नोड को यहाँ पर रख देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपकी जो, आपका जो रेंडर है वो इमेज के साथ आ गया है और एनिमेशन के साथ भी आएगा। तो यहाँ पर सारी सेटिंग्स हमारी हो चुकी हैं और फर्स्ट फ्रेम यहाँ पर देख सकते हो आप फर्स्ट फ्रेम से लेकर 200 फ्रेम तक है हमारी सेटिंग और सारी सेटिंग्स डन है। तो इसके बाद यहाँ पर देखो मैक्स सैम्पल्स मैंने 50 कर लिए थे, यहाँ पर आप 100 करना चाहो तो कर सकते हो, 50 करना चाहो तो 50 कर लो, आपका रेंडर और भी ज़्यादा फास्ट होगा। तो यहाँ पर 50 रहने दो। इसके बाद आप आ, अपने लोकेशन आपने सिलेक्ट कर लिए कहाँ पर आपको अपनी लोकेशन चाहिए। तो इसके बाद आप कंट्रोल एफ ट्वेल्व दबाओगे तो यहाँ पर देखना अभी 1 2 3, तो यहाँ पर आपको आपकी Video नज़र नहीं आ रही है, लेकिन अगर मैं इस लोकेशन पर जाऊँ, यहाँ पर कंट्रोल सी से कॉपी कर लेता हूँ अपनी लोकेशन पर, तो यहाँ पर देखो पहले जो हमने रेंडर करे थे वो अल्फ़ा के साथ रेंडर करे थे तो उनके साथ कोई भी बैकग्राउंड नहीं आ रहा था, लेकिन ये 1 2 3 फ्रेम अभी आपके सामने मैंने रेंडर करे हैं ब्लेंडर से। तो यहाँ पर देख सकते हो आप आपकी Video के साथ ये रेंडर होके आए हैं। तो इस तरीके से आप रेंडर करके निकाल सकते हो और बाद में इन इमेज सीक्वेंस को एक Video में कन्वर्ट कर लेना और किसी भी सोशल मीडिया पे अपलोड कर लेना और व्यूज़ कमा के पैसे कमा लेना और फॉलोवर्स भी बढ़ा लेना मेरे तरह। तो मेरे को भी फॉलो तो मेरे को भी फॉलो करके मेरे भी थोड़े बहुत फॉलोअर्स बढ़वा दो यार, बहुत ज़्यादा कम फॉलोअर्स हैं मेरे, कुछ हंड्रेड के तो करवा दो। और मजाक कर रहा हूँ, आपका मन करे तो फॉलो कर लेना, अगर आपको कुछ मैंने वैल्यू दी है तो आप मुझे फॉलो करके थोड़ी वैल्यू दे सकते हो।